नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने खास YouTube channel industrial job Guru में। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं भारत की aerospace and defence company Bharat Electronics Limited यानी BEL कंपनी के बारे में। दोस्तों, BEL भारत सरकार के रक्षा मंत्रालय के अधीन एक सैन्य एवं नागरिक उपकरण एवं संयंत्र निर्माणी कंपनी है। भारत सरकार द्वारा सन उन्नीस सौ चौवन में सैन्य क्षेत्र के विशेष चुनौतीपूर्ण आवश्यकताएं पूरी करने हेतु रक्षा मंत्रालय के अधीन इसकी स्थापना की गई थी, किंतु आज यह अपनी नौ उत्पादन इकाइयों, कई क्षेत्रीय कार्यालय तथा अनुसंधान व विकास प्रयोगशालाओं से युक्त सार्वजनिक क्षेत्र की एक विशाल उपक्रम है, जिसे अपने व्यावसायिक प्रदर्शन के फलस्वरूप भारत सरकार के द्वारा नवरत्न का दर्जा प्राप्त हुआ है। अगर इस कंपनी की यूनिट की बात की जाए तो इसकी शाखाएं कहां-कहां पे हैं, तो इसकी पहली शाखा बेंगलुरु में है, जो कि मुख्य शाखा है, यानी हम कह सकते हैं कि सबसे बड़ा प्रोडक्शन यूनिट बेंगलुरु में है। दूसरी इसकी शाखा गाजियाबाद जो कि यूपी में है, और तीसरी इसकी शाखा पंचकुला जो कि हरियाणा में है, और चौथी इसकी शाखा कोटद्वार जो कि उत्तरांचल में है, और पांचवी और छठी यानी हैदराबाद मछलीपत्तनम जो कि आंध्र प्रदेश में है, ये दोनों शाखाएं आंध्र प्रदेश में है। सातवीं और आठवीं शाखाएं जो कि मुंबई और पुणे में है, जो कि महाराष्ट्र के राज्य में है, और इसकी लास्ट और नौवीं शाखा चेन्नई में है जो कि तमिलनाडु में है। इसके न्यूयॉर्क व सिंगापुर में भी इसके कार्यालय हैं, जहां अधिक क्वालिफिकेशन वाले लोग अप्लाई कर सकते हैं और वहां पे नौकरी कर सकते हैं। दोस्तों, यह कंपनी अपनी स्थापना के बाद उन्नति करते हुए BEL ने विश्व में multi technology, multi product and multi unit enterprises के रूप में अपनी पहचान बनाई। यदि इस कंपनी के प्रोडक्ट की बात की जाए तो यह कंपनी सेना के लिए radar, communication system, naval system, electronic warfare system, telecommunication and tank electronic और टेक्नोलॉजी बेस्ड प्रोडक्ट और सॉफ्टवेयर प्रदान करती है। इस कंपनी में 12,372 से भी ज्यादा एम्प्लॉयज काम करते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं कि इसमें आपको नौकरी कैसे मिलती है। क्वालिफिकेशन की अगर बात की जाए तो यहाँ पर आईटीआई, डिप्लोमा और बीटेक वालों के लिए ज्यादा से ज्यादा वैकेंसी आती है BEL कंपनी में। और मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इस कंपनी में ज्यादातर वैकेंसी जो है अप्रेंटिस के बेस पर ही आती हैं। सिर्फ डिप्लोमा वालों की परमानेंट जॉब की वैकेंसी आई थी, वो भी 2016 से 2018 के बीच में। उसके बाद कोई भी परमानेंट वैकेंसी यहां पर नहीं देखने को मिली है। और बीटेक वालों के लिए कॉन्ट्रैक्ट बेस की वैकेंसी आती हैं, जो कि लगातार हर साल में आती रहती हैं, क्योंकि ज्यादातर यहां पर लोग अप्रेंटिस करने के बाद परमानेंट हो जाते हैं। तो अगर आपने अप्रेंटिस नहीं की है तो यह कंपनी आपके लिए बेस्ट है। तो चलिए अब हम आपको बताते हैं कि यहाँ पर आप अप्रेंटिस कैसे कर सकते हैं, उसका प्रोसीजर क्या है और अप्रेंटिस के दौरान यहाँ पर आपको क्या-क्या बेनिफिट्स दिए जाते हैं, ये सारी बातें हम आपको यहाँ पर बताएंगे। तो चलिए अप्रेंटिस का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करता हूँ बीटेक वालों के लिए। तो बीटेक वालों के लिए जो ब्रांचेस मांगी जाती हैं वो यहाँ पर आप लोग देख लीजिए। तो electronic telecommunication, electronics and telecommunication, instrumentation, mechanical, mechatronics, electrical, civil, computer science, IT से संबंधित जितनी भी ब्रांचेस यहाँ पर हैं वो सभी BEL company में अप्रेंटिस के वैकेंसी पर अप्लाई कर सकते हैं। वहीं अप्रेंटिस के दौरान आपका जो ट्रेनिंग पीरियड होगा वो एक साल का होगा और यदि सिलेक्शन प्रोसेस की बात की जाए तो यहाँ पर आपका रिटन टेस्ट और इंटरव्यू होता है। रिटन टेस्ट में आपसे एप्टीट्यूड और टेक्निकल बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। वहीं अगर एज की बात की जाए तो यहाँ पर 25 साल तक की एज मांगी जाती है, जिसमें ओबीसी वालों को तीन साल की और एस सी वालों को पांच साल तक की छूट दी जाती है। अप्रेंटिस के दौरान यदि सैलरी की बात की जाए तो यहाँ पर आपको ग्यारह हजार एक सौ दस रुपए पर मंथ आपको सैलरी यहाँ पर दी जाती है। वहीं अगर फैसिलिटीज की बात की जाए तो BEL company की तरफ से आपको canteen plus transport plus medical की सुविधा आपको प्रोवाइड की जाती है। वहीं अगर डिप्लोमा के बेस पर अप्रेंटिस की बात की जाए तो यहाँ पर जो ब्रांचेस मांगी जाती हैं वो mechanical, computer science, electronics, MOP और इलेक्ट्रिकल से संबंधित जितनी भी ब्रांचेस यहाँ पर हैं वो सभी BEL company में अप्रेंटिस के वैकेंसी पर अप्लाई कर सकते हैं। ट्रेनिंग पीरियड की बात की जाए तो इनका भी ट्रेनिंग पीरियड एक साल का होता है, जिसमें अगर सैलरी की बात की जाए तो यहाँ पर आपको दस हजार चार सौ रुपये पर मंथ आपको सैलरी यहाँ पर दी जाती है। सिलेक्शन प्रोसेस की बात की जाए तो यहाँ पर सिर्फ आपका रिटन टेस्ट होता है, इंटरव्यू नहीं होता है। जिसमें अगर एज की बात की जाए तो यहाँ पर आपकी एज 25 साल की मांगी जाती है, जिसमें ओबीसी एस सी वालों को छूट दी जाती है। वहीं अगर फैसिलिटीज की बात की जाए तो BEL company की तरफ से आपको canteen plus transport plus medical की सुविधा आपको प्रोवाइड की जाती है। वहीं अगर आईटीआई वालों की अप्रेंटिस की वैकेंसी की बात की जाए तो इनकी जो ट्रेड मांगी जाती है वह है electronic mechanics, fitter, COPA, turner, electrician, machinist, welder से संबंधित जितनी भी ट्रेडें हैं वह सभी अप्रेंटिस के वैकेंसी में अप्लाई कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस की बात की जाए तो यहाँ पर सिर्फ आपका रिटन टेस्ट होता है, इंटरव्यू नहीं होता है। वहीं अगर आईटीआई के बेस पर परसेंटेज की बात की जाए तो यहाँ पर आपकी जो परसेंटेज आईटीआई में होनी चाहिए वह कम से कम 60% होनी चाहिए, जिसमें एससी एसटी वालों को 10% तक की छूट दी जाती है। वहीं अगर सैलरी की बात की जाए तो यहाँ पर दस हजार रुपए पर मंथ आपको सैलरी यहाँ पर दी जाती है। वहीं अगर एज की बात की जाए तो यहाँ पर 21 से 28 साल तक की एज मांगी जाती है, जिसमें ओबीसी वालों को तीन साल की और एससी एसटी वालों को पाँच साल तक की छूट दी जाती है। वहीं अगर फैसिलिटीज की बात की जाए तो BEL company की तरफ से आपको canteen plus transport plus medical की सुविधा आपको प्रोवाइड की जाती है। BEL company में अप्रेंटिस के वैकेंसी पर अप्लाई करने से पहले आपको अपनी आधिकारिक वेबसाइट यानी डिप्लोमा और बीटेक वालों को M H R D N A T S पर और आई टी आई वालों को apprenticeship dot government dot in पर अप्लाई करना होगा। वहां से रजिस्ट्रेशन नंबर लेने के बाद ही आप BEL company में अप्रेंटिस के वैकेंसी पर अप्लाई कर सकते हैं। ज्यादा जानकारी के लिए आप BEL company की वेबसाइट पर जा सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। और BEL company में अप्रेंटिस से संबंधित कोई भी जानकारी के लिए आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। तो इसी के साथ दोस्तों इस वीडियो पर मैंने एक हज़ार लाइक का टारगेट रखा है, तो प्लीज़ दोस्तों इस टारगेट को पूरा कर दीजिए। और यदि मेरा आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाए। तो thank you, thank you, thank you.